हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब देखिए एक नई डॉर्मेट गिजैन लेकर आई हूँ मैं जो बहुत ही प्यारा है दो कलर में मैं बनाई हूँ तो ये दो कलर में बना के दिखाऊंगी मैं कि कैसे बनेंगे तो चलिए मैं शुरुवात करती हूँ देखिए मैंने इसमें दो दो चार दो छे सात कली बना ली है सात कली बनाने के बाद आठवा कली इसमें मैं बनाके बताऊंगी कि कैसे बनेंगे तो देखिए मैंने दो खलर का उन ले लिया है और दस नमर की सलाई ले ली है और फंदे देखिए मैंने कितनी डाले है एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, एगारा दुनी, बाइस फंदे इसमें मैंने डाल लग की है तो देखिए इसको बनाना कैसे है माले जी ये पहली सलाई है और पहली ही सलाई से मैं आपको बताती हूं मैंने एलो कलर से दो सलाई बुन ली है एक सलाई सीधी सैट से एक सलाई उल्टी सैट से इसके बाद मैं दूसरी कलर इसमें आड़ कर रही हूँ यह मेंदी कलर है इसमें सारे फंदे बुन लोंगे लाश्ट तक हमें बुनना है देखिए मैंने ये सारे फंदे बुन लिए अब आगई इसकी सीधी साइड सी क्या करना है पहला फंद हम उतार लेंगे आप चाहे तो बुन भी सकती है और एक एक फंदे करके हम सारे फंदे बुन लेंगे देखिए आने सारे फंदे बुन लिए और दो फंदे यहां के हम छोड़ देए और यहीं से सलाई की पलट लेंगे और एक फंदा मैंने उतारा और बाके फंदे को हम कि इस तरह से उचम्प्लेट कर लेंगे है देखिए और इस नीचे की से रहे हम के जोड़ेंगे मैं हम दो फंदी हम नीचे का साथ से जोड़ेंगे और यहीं से पलड़ जाएंगे के लिए फिर से हम दो फंदा छोड़ेंगे है विटल बुनते हुए जाएंगे लास्ट तक और लास्ट फिर हम दो फंदे छोड़ देंगे कि इसी तरह हम दो-दो फंदे नि दोनों साट से छोड़ते हुए कम्प्लेट कर लेंगे देखिए दो फंदे पहले का दो फंदे अब छोड़ी और यहीं से पलट लेंगे तो इसी तरह से हम दो फंदे ही सेट से और दो फंदे ही सेट से छोड़ लेती हूँ फिर बीज में आके दिखाते हूँ देखिए दो दो फंदे छोड़ते हुए मैंने बीज में चार फंदे हैं तो दो फंदे मैं बुन लोगी एक फंदे मैंने उतारा एक फंदे बुन लो तो ये आधे-ाधे हिसे में बट गए हैं तो अब देखिए एक सैट दो फंदे जादा हैं एक सैट दो फंदे कम हैं देखें एक सैट बाड़ा फंदे हैं एक सैट दस फंदे हैं तो अब हमें क्या करना है देखें ये दो फंदे एक फंदा मैंने उतारा एक फंदा बुन लिया और दो फंदे जो मैंने छोड़े थे उसे भी मैं बुन ल दोनों साइट से इस तरह से यह यह हो गए अब यहीं से हम पलट लेंगे आप दोनों साइट सेने दो-दो फंदे जैसे छोड़े हैं उसी तरह से मं दोनों साइट से ले लेंगे तो यह डिजाइन बनके कम्प्लीट हो जाएगी देखिए दो फंदे ले ली फिर यहीं से में पलट जाएगे पहला फंदा उतारा और जो वागए फंदे है उसे हम बुन लेंगे और दो फंदे और हम इसमें एड़ कर लेंगे देखिए इस तरह से और यहीं से सलाई को पलट लेंगे पहला फंदा उतारा और बागए फंदे को हम बुन लेंगे बुनने के बाद हम लाष्ट में दो फंदे जो छोड़े हैं उसे भी आड़ कर लेंगे देखिए इस तरह से आपको अगर लगे यहां ग्यापिंग जादा है तो आप यहां से इस तरह से उठाके और दो पाई एक कर सकते हैं लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगी कि मुझे ऐसे ही बुनना है देखिए दो फंदे बुनी और पलड़े इससे क्या होगा कि जोल नहीं आएगी और सही बनती भी है अगर आपको लगे कि गेपिंग खतम करना है तो आप उस तरह से बना सकते हैं जैसे मैंने एक फंदे उठाके और दो गाई कर लिए इसलिए मैंने आपको दिखाती हूं इसी तरह से मैं दो दू फंदे इसमें जैसे च्षोड़ी थी उसा इसा ले लेती हूं फिर मैं आगए आपको दिखाते हैं देखिए दो फंदे करके मैंने सारे फंदे ले लिए लास्ट के दो फंदे चुट गए हैं तो इस सेट हम पहला फंद उतारा और एक सलाई में इसे तरह से बुनते हुए लास्ट तक जाओंगे तो यह कंप्लीट हो जाएगी देखिए दो फंदे लास्ट के थे यह भी मैंने बुल ली एक सलाई सीधी साइट से हम कंप्लीट कर लेते हैं फिर आगे आपको दिखाते हूं कि इसमें टिजैन कैसे फिर डालना है अब देखिए यह कंप्लीट हो गई अब क्या करना यहां से हम दूसरी कलर एड करेंगे तो इसमें से हमें 12 फंदा बुलना है दो हो गए तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस एगारा बारा बारा फंदे बुल लिए और नीचिक सार देखिए एक दो तेन चार पांच दस फंदे छोट गया और यहीं से हम सलाई को पलाट लेंगे सारे फंदे को बुन के कंप्लेट कर लेना है अब देखिए अब हमें क्या करना है अब दोनों कलर से हमें बुनाई करनी है तो अब हम 11 फंदा बुनाई करेंगे इस तरह से उल्ट उल्टे बुनते हुए हम 11 फंदा बुनाई करेंगे और एक फंदा लास्ट में छोड़ दे देखिए एक फंदा छोड़ दी एहीं से से हम सलाई को पलट लेंगे आप चाहें तो इसे बुन के भी ले सकते हैं उतार के भी ले सकते हैं ऐस तरह से देखिए एक सलाई कंप्लेट हो गई है एक लाएं अब फिर से हम एलो वाला कलर से बुनेंगे हमें एक लाइन मेंदी कलर से बनानी है तो एक लाइन एलो कलर से बनाना है देखिए एक एक फंदा हम दोनों कलर से बुनाई करेंगे और एक एक फंदा हम छोड़ते जाएंगे इस तरह से तो इसे तरह से हम हम इसमें छोड़ लेती हूं नौ फंदे फिर मैं आपको दिखाते हैं देखिए यह मैंने यह वलाड़ यह बना लिया है आधी आधी बन गई है अब आधी बनना वागी है तो देखिए एक एक फंदा करते हुए मैंने इसमें देखें दो दो चार दो छे आठ फंदे छोड़ दी है अब नौवा फत्ना में देखिए तीन फंदा हम बुल लेंगे एक छोड़ लेंगे आए guys ही से प्लड़ जाएंगे है अब को फंदा नहीं छोड़ेंगे अब हमें जो फंदा चोटा हुआ है उससे हमें लेना है इसमें एड करना है तो देखिए तीन फंदे थे अब चार फंदे हो जाएंगे जो जैसा कलर का है उसी कलर से हमें बुन के और फंदे को वापस इसमें जोड़ लेना है कि येलो कलर से बुन ली आप ग्रीन वाली से जो जैसा कलर का छुटा हुआ उसी कलर से हम बुनेंगे और इसे एड कर लेंगे इस तरह से और ये जूरता चला जाएगा इसके बाद ये डिजैन बन जाएगा कि जिस तरह से मैं एक एक पंदा छोड़े हैं उससे तरह से मैं इसमें एड कर लेंगे कि देखिए कि एक बार और देख लेजी कैसे जोड़ना है इसे देखिए जो जैसा कलर का है उसे कलर लगाएंगे और ये फंदा हम इसमें एड कर लेंगे तो इसी तरह से मैंने जितने फंदे छोड़े हैं यहां तक जोड़ लेती हूं फिर दिखाते हैं अब देखिए ये लास्ट सलाई है नीचे के साथ एक फंदा बच गया है उसे भी मैं इसमें एड कर लोती हूं देखिए एक फंदा चुटा हुआ है इसे भी एड कर लेते हैं और बाकि फंदे जो हैं वह सारे फंदे हम एलो कलर से बूल लेंगे तो ये लाइनिंग बन जाएगी एलो कलर से कि एक सलाई उल्टी साट से एक सलाई हम सेदी साट से बुनके कम्प्लीट कर लेंगे ऐसा है देखिए इस तरह से बनके कम्प्लीट हो जाएगी तो ये कली तयार हो गई है देखिए इसे तरह से ये बनके कम्प्लीट हो गई तो ये कम्प्लीट हो गई ये कली बन गई है अब हमें इसे फंदे कम करना है और सिलना है इसे जोटके इस तरह से तो मैं फंदे कम करना बताती हूं कि कैसे फंदे कम होंगे हम इसी कलर से दो का एक दो का एक कर देंगे इस तरह से तो मैं कर लेती हूं और सिलके फिर दिखाती हूं देखिए दोस्तो मैंने सिलके कम्प्रीट कर लिया है तो बहुत ही प्यारा लग रहा है ये सिलने के बाद देखिए और बनाने में बहुत आसान है जल्द बने भी जाता है कोई जोलूल नहीं आया है इसमें ना कोई शुकरन आया है तो कैसे लगा दोस्तों कमेंट करके जर झाल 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 झाल